आपकी प्रेजेंस के द्वारा परमेश्वर हमारी जो हालात होते हैं वो बदलते हैं परमेश्वर। आपके नाम में वो सामर्थ है जो हमारे हालात को हिला सकती है परमेश्वर, जो हमारे बिगड़े हुए राह को सही मार्ग दिखा सकती है परमेश्वर। आपके नाम में वो सामर्थ है जो हमें, हम जैसे लोगों को उद्धार की ओर लेकर जा सकती है, उस अनंत काल के जीवन में प्रवेश होने का हिस्सा दे सकती है। और परमेश्वर आपके नाम में वो सामर्थ है जो सब नामों से ऊंचा है परमेश्वर। वो सामर्थ आज हम रिसीव करते हैं परमेश्वर। वो सामर्थ हमारा विश्वास है, हमारे जीवन में कार्य करता है। वो सामर्थ परमेश्वर हमारे जीवन का हिस्सा है परमेश्वर। और जो वो सामर्थ हमारे जीवन में है परमेश्वर, हमारा विश्वास है कि हम अनाथ नहीं है। हमारे जीवन में एक उद्देश्य है परमेश्वर, हमारे जीवन में एक उत्तर हमें मिला है परमेश्वर। हमारे जीवन में जब से आपने प्रवेश किया परमेश्वर, हमारा जीवन एक मीनिंगफुल जीवन बन गया परमेश्वर। और परमेश्वर इस जीवन को आप चलाएं, आप बढ़ाएं, जैसा आप चाहते हैं इस जीवन में आप करें मेरे परमेश्वर, करें करें। ओ जीसस, वो खुदा जिसने इज़राइलियों को मिस्र से निकाला, आज विश्वास करें वही खुदा आपको वो पाप की गुलामी से, उन जकड़ों से निकालने की सामर्थ रखता है। और अवश्य जब आप इस समय इस प्रेयर में मेरे साथ कनेक्ट हैं, बता रहा हूं वो बंधनों में जो आप थे, वो मिस्र के बंधन, उस गुलामी में आप थे, मैं बता रहा हूं आज की सभा के द्वारा आप आजाद हो रहे हो और उस कनान में पहुंच रहे हो प्रभु यीशु के नाम से। ओ मैं कह रहा हूं आप वो कनान में पहुंच रहे हो अगर आपका विश्वास है।
I receive.
करो, सब सब प्रे करो।
Receive.
रियांदा लबारे से केलेबे लबो रे केंदा रबा सिकिरी बिरी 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 लिके रेबेंदा लबा सोपो robo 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 रबा से केलेबे रे बे रे बे रिकेंदा रबा सोको री रबा से केलेबे।
Amen. Orobo sere bere bere. Ola ba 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 la ba bere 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 bere. Ola ba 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 ba. Bere sere bere bere bere. Ola pa sere bere bere bere.
अपने हाथों को उठाओ स्वर्ग की ओर। ओ उसके करुणा वाले हाथ को मांगो अपने ऊपर, उसके हर एक उपकार को याद करो 2 मिनट के लिए। वो कार्य जो उसने आपके जीवन में किया, आपने देखी इन गवाहियों को आज, आपने सुना इन गवाहियों को आज। मैं बता रहा हूं आपको, वो खुदा है जो पक्षपात नहीं करता, वो खुदा है जो कभी नहीं बदलता।
Oh yes, Lord.
जैसे उसका वचन कहता है कि मैं कल, आज और युगानुयुग एक सा हूं। मैं जैसे बताता हूं कि वो अगर काम करता था, वो वही खुदा है जो आज भी काम करता है, और वो वही खुदा है जो काम करता रहेगा। अगर आपका विश्वास है, आज विश्वास के साथ प्रे करो, करो करो, सब प्रे करो। रिकेंदा लबारी से के लेबे रे बे रे बे रे बे लबारो से के रे बेरे ओ लेकिन रबासी के रे बेरे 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 बे लिकेरी बासो को रोबो रोबो। मैं बता रहा हूं परमेश्वर हमारे बीच में मौजूद है। जो मेरे साथ ऑनलाइन है इस समय, मैं बता रहा हूं आपको उसका चलन, चाहे आप कहां से भी मुझे क्यों नहीं देख रहे, उसका चलन जब हमारे बीच में है, मैं बता रहा हूं जहां पर भी आप हैं, जहां तक आज इस माइक की आवाज पहुंच रही है, वहां वहां तक आप उस आग को महसूस करोगे और वो आग आपकी लाइफ में आज प्रवेश करेगी। वो फायर जब आपकी लाइफ में आएगी, आप एक डिसिप्लिन्ड मसीह व्यक्ति बनेंगे, आप एक जीवित हजूरी में एक जीवित जिंदा व्यक्ति बनेंगे जो उसकी महिमा करता है उसके बड़े उपकारों के लिए। करो करो सब thanks करो। रियांदा लबासे के रे बे रे बे रे बे
धन्यवाद यीशु। Thank you Jesus.
लिखा रबासे के ले यांदा रबासो को लोबो। जब मूसा फिरौन के पास गया, उसने कहा कि मेरे लोगों को जाने दे। परमेश्वर का वचन है कि मेरे लोगों को जाने दे। वो इजरायली लोगों के लिए प्रार्थना करता था और परमेश्वर चाहता था कि वो इजरायली मिस्र से आज़ाद हों, मिस्र से निकलें। और हम देखते हैं वो जो महामारी मिस्र पे आई, फिरौन के सारे राज्य पे आई उस समय पर, वो इसलिए आई कि परमेश्वर अपने सामर्थ को दिखा सके और परमेश्वर फिरौन के हृदय को बदल सके और परमेश्वर अपने लोगों को उसकी गुलामी से आज़ाद कर सके।
Hallelujah.
मैं आज बता रहा हूँ वो खुदा है जो अपनी सामर्थ को बताना चाहता है आपके जीवनों में।
Oh yes.
हो सकता है कि आपके परिवार, हो सकता है आपके हालात इतने कठोर हैं कि वो आपको आज़ाद नहीं होना देना चाहते। हो सकता है वो दुष्ट आत्मा जिसके जो आपके अंदर हैं वो आपको आज़ाद नहीं होने देती। मैं बता रहा हूँ अगर आप परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं, उस पर विश्वास है, तो मैं बता रहा हूँ परमेश्वर आपकी लाइफ में ऐसी चीज़ें करेगा, ऐसे चीज़ें भेजेगा जिसके द्वारा वो चीज़ें आपकी लाइफ को छोड़ेंगी और मैं बता रहा हूं आप उस मिस्र की गुलामी से आज़ाद हो गए।
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
मैं बता रहा हूं आप उस मिस्र की गुलामी जो जिस चीज में आप थे, मैं बता रहा हूं जैसे परमेश्वर मूसा के साथ रहा, उन इजराइलियों के साथ रहा और उसी सामर्थ के द्वारा परमेश्वर ने फिरौन के मन को बदला। जो कठोर मन था, परमेश्वर वो सामर्थ रखता है उस कठोर मन को बदलने की।
Oh yes, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
हम देखते हैं फिरौन ने जब एक कानून निकाला मिस्र के अंदर कि जितने भी इजरायली हैं, जितने भी लोग हैं, इनके पहलौटे मारे जाएं। हम देखते हैं जब वो बात खुदा को पता चली और जब खुदा ने सुना उस चीज़ को कि फिरौन क्या सोचता है मेरे लोगों के बारे में, ये मेरे लोगों को पहलौटों को मारना चाहता है। और वचन में लिखा है परमेश्वर का जो क्रोध है वो उस समय फिरौन के ऊपर आया। और उस समय जब परमेश्वर ने मूसा से बात करी और बताया कि जो चीज़ें फिरौन ने इजरायलियों के लिए सोची है करने के लिए, अब वो खुदा वो चीज़ उन लोगों के लिए करेगा। हालेलुया। मैं बता रहा हूँ आपको कि जो लोग आपके विरुद्ध में उठते हैं, जो लोग आपके विरुद्ध में खड़े होते हैं आपके नाश को देखने के लिए, मैं बताता हूँ जब यहोवा परमेश्वर आपकी ओर होता है, परमेश्वर उनके मुंह काले करता है, परमेश्वर उनको हराता है।
Hallelujah.
परमेश्वर जो लोग आपके बारे में सोचते हैं, परमेश्वर उन लोगों के साथ वैसा करता है।
Amen.
Hallelujah. जैसे हम देखते हैं Abraham के बारे में देखते हैं, वचन में लिखा है कि जो अब्राहम के वंश को, जो परमेश्वर के लोगों को दुआ देते हैं, परमेश्वर उनकी लाइफ में, उनकी ज़िंदगी में आशीष और बरकत देता है।
Hallelujah. Yes, amen.
परंतु जो लोग परमेश्वर के लोगों को श्राप देते हैं वो उस श्राप के भागी होते हैं और वो श्राप उनके जीवन से कभी नहीं निकलता।
Hallelujah.
आज आपको पता होना चाहिए कि परमेश्वर की सामर्थ्य क्या है। हालेलुया। मैं बता रहा हूँ परमेश्वर की वो सामर्थ्य, अगर आपका भरोसा परमेश्वर पर है, मैं बता रहा हूँ कि जो लोग आपको श्राप देते हैं वो श्राप आपके जीवन में कभी प्रवेश नहीं करता, वो श्राप आपको कभी नहीं लगता।
Hallelujah.
क्योंकि एक चीज़ आपको पता होना चाहिए कि याकूब के घराने पर कोई भी जादू टोना नहीं चलता, कोई भी श्राप नहीं चलता।
Oh yes. Oh yes. Hallelujah.
आप आज़ाद की गए हो, आप उसके लहू के द्वारा मोल खरीदे गए हो, उसने आपको मोल खरीदा है।
Amen.
मैं बता रहा हूँ कलीसिया, और ये बात हमारे लिए सबसे घमंड की बात है कि अब हम पाप के गुलाम नहीं हैं, हम शैतान के जकड़ों में उसके गुलाम नहीं हैं।
Yes.
क्योंकि परमेश्वर में 2 कुरिन्थियों जब हम पढ़ते हैं 5:17 में जैसे लिखा है कि परमेश्वर ने हमें एक नई सृष्टि बनाया है। हालेलुया। और पुरानी बातें हमारे जीवन में प्रवेश नहीं करेंगी।
Hallelujah.
पुरानी बातें जो बीत गई हैं, जैसी थी हमें नहीं पता, परंतु अब वो आपकी लाइफ में एंटर नहीं करती हैं, क्योंकि मसीह में आप एक नई सृष्टि बनाए गए हो, एक नए व्यक्ति हो, और हर एक चीज जो आपकी लाइफ में होती है वो नई होती है।
Amen.
एक शुरुआत परमेश्वर आपकी लाइफ में करता है और परमेश्वर आपको उन चीजों में जो आप पुराने समय में थे उससे अलग करते आपको एक नया व्यक्ति बनाता है। हालेलुया।
Hallelujah.
मैं बता रहा हूं परमेश्वर ने आपको एक नया व्यक्ति बना दिया है और अब जो वो कार्य आपके जीवन में कर रहा है वो सब नए हैं प्रभु यीशु के सामर्थी नाम से। अपनी आंखें बंद करो सभी इस समय हाथों को उठाओ सब।
और कहो, परमेश्वर हम आपकी सामर्थ को जानते हैं, जो हमारे बारे में बुरा सोचते हैं, जो हमारे बारे में हमारे नाश को सोचते हैं, जब आप हमारे साथ होते हैं वो विनाश, वो नाश हमारे जीवन में नहीं हो सकता।
परमेश्वर, हम आपकी सामर्थ्य को जानते हैं, जो हमारे बारे में बुरा सोचते हैं, जो हमारे बारे में हमारे नाश को सोचते हैं, जब आप हमारे साथ होते हैं, वो विनाश, वो नाश हमारे जीवन में नहीं हो सकता।
जो हमारे बारे में सोचते हैं ऐसा, उनके साथ वैसा होगा, क्योंकि हमारी ओर से जो लड़ता है वो आप हैं परमेश्वर।
जो हमारे बारे में सोचते हैं ऐसा, उसके साथ वैसा होगा, क्योंकि हमारी ओर से जो लड़ता है वो आप है परमेश्वर।
और जब आप हमारी ओर हैं तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है?
जब आप हमारी ओर है तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है?
हम जीवन से बढ़कर हैं, वो सामर्थ हमारे साथ है।
हम जीवन से बढ़ के हैं, सामर्थ हमारे साथ है।
हम परमेश्वर में एक नई सृष्टि बनाए गए हैं।
हम परमेश्वर में नहीं सृष्टि या रबा से के रे या ला शिया बांदो से लबा बांदा सबंदे के।
करो करो सब प्रे करो। रियाम दालाबा से के रे बे रे बे रे लीके रे बे सी का लाबा रबा सो को लोबो रोबो रोबो लीके रे बे रे बे रे।